medu vada बनाने के वक्त छोटी छोटी बातों का अगर ध्यान रखा जाए तो medu vada बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो मैं बबीता स्वागत करती हूँ आपका छोटी si Rasoi में। आज मैं बताऊँगी आपको कि किन बातों का ध्यान रखना चाहिए medu vada बनाने के वक्त। तो चलते हैं अपने किचन की तरफ।
medu vada बनाने के लिए मैंने उड़द की छिलके वाली दाल ली है दो कटोरी, जिसको मैंने रात भर भिगो कर रख दिया था और सुबह उसका अच्छे से पानी से धोकर छिलका उतार लिया है। आप चाहें तो उड़द की धुली दाल भी ले सकते हैं, उससे आप छिलका उतारने के झंझट से बच जाएंगे। यहाँ पर मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, चार हरी मिर्च ली है और करी पत्ता लिया है। इन सभी का मैं एक दरदरा पेस्ट बनाऊंगी। हमें पेस्ट को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं रखना है, करना है, हल्का दरदरा ही रखना है। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी नमक स्वादानुसार और थोड़ा सा ऐड करूँगी धनिया पत्ती। आप चाहें तो इसमें ब्लैक पेपर भी ऐड कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। अभी हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे। हम कोई भी वड़े बनाएं, दाल को फेंटना बहुत ज़रूरी होता है। हमें दाल को तब तक फेंटना है जब तक ये अच्छे से फ्लफ़ी ना हो जाए। अब इसको हमें, हमारी दाल तैयार हो गई है ये देखने के लिए हमें एक दाल का बॉल बनाकर ऊपर से डालना है तो वो सारा एक साथ गिरना चाहिए, या हम देखेंगे कि पानी में हम थोड़ा सा वड़े का बैटर डालेंगे तो वो ऊपर फ्लोट होना चाहिए। इसके लिए हमें दस से पंद्रह मिनट लगेंगे। अब हम वड़ों को आकार देंगे। ठंडे पानी में मैंने हाथ भिगो लिया है। अब एक बॉल बना के अंगूठे की मदद से मैं बीच में होल करूँगी। ये बहुत ही सिंपल है और बहुत ही आसानी से कढ़ाई में छूट जाता है क्योंकि हमने पहले पानी में हाथ को भिगोया था। अगर आप ऐसे नहीं बना पाते हैं तो मैं एक इससे भी आसान तरीका आपको बताऊंगी। आप किसी चम्मच या करछी की मदद से भी वड़े जो है मेदू वड़े बहुत आसानी से बना सकते हैं। मैंने ये बड़ी चम्मच को पानी में भिगो लिया है और एक बॉल बनाकर मैं इसको चम्मच में रखूँगी और बीच में एक होल करूँगी, क्योंकि हमें, हमने इसे पहले पानी में भिगो लिया है तो कढ़ाई में बहुत ही आसानी से छूट जाएगा, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप चाहें तो करछी की मदद से, जिस की मदद से भी आप इसको बना सकते हैं। मेदू वड़े फ्राई करने के वक्त हमें गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है। अगर हम हाई फ्लेम पर वड़े फ्राई करेंगे तो वो बीच में से कच्चे रह जाएंगे। medu vada बनाना बहुत ही आसान है। ऑलमोस्ट हमारे वड़े जो हैं एक साइड से सिक गए हैं। अभी हम इनको पलट लेंगे। इसी तरह से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इनको फ्राई करना है और फिर निकाल लेना है और सर्व करना है। चटनी के साथ, सांभर के साथ, जो भी आप चाहें उसके साथ आप इनको सर्व कर सकते हैं। बस ध्यान रखना है कि दाल को हल्का हल्का दरदरा पीसना है और बहुत ज़्यादा पतला पानी उसमें ऐड नहीं करना है। दूसरा, हमें दाल को अच्छे से फेंटना है जब तक कि वो पानी पर, अगर हम थोड़ा सा डाल कर देखते हैं वो पानी पर फ्लोट ना होने लगे। और जब हम medu vada कढ़ाई में बनाने के लिए डालते हैं तो हमें थोड़ा सा पानी की मदद से उनको आकार देना है। लो फ्लेम पर हमें इनको फ्राई करना है। बनकर तैयार हो गए हमारे medu vada. अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.